Hi everyone, welcome back to my channel. तो जस्ट मैं अभी बाहर इवनिंग के वॉक करी थी और मैंने देखा नोटिफिकेशन कि IBPS Clerk का एडमिट कार्ड आ गया है और <laughs> मैं इतना शौक हुई, अभी आरआरबी पीओ का भी नहीं और आरआरबी क्लर्क का एडमिट कार्ड भी आ गया। तो मैं दिखा देती हूँ आप लोगों को। मेरा ये एग्ज़ाम है संडे को, उस दिन है फोर, चार तारीख है और मेरी सेकंड शिफ्ट है साढ़े दस बजे। और फिर से मेरा यही गंदा सेंटर तुलास पड़ा है, जो कि उफ़ मुझे पर्सनली पसंद नहीं है, क्योंकि यहाँ का जो थोड़ा सा इंफ्रास्ट्रक्चर है ना, मेरे को थोड़ा सा आ, क्या बोलूँ, कंफर्टेबल नहीं लगता। मतलब इनका जो मतलब डेस्क है वो स्क्रीन से इतना दूर, क्या बोलूँ मैं, मतलब मुझे सेंटर पसंद ही नहीं। और देखो अभी तक मैं आरआरबी पीओ के मॉक लगा रही थी और आज से ही, इनफैक्ट आज से ही मैं स्टार्ट कर दूँगी IBPS Clerk के देने भी। और कल जो मैं वीडियो डालूँगी उसमें मैं आपको दिखाऊँगी कि IBPS Clerk में मेरा कितना स्कोर आ रहा है उसके मॉक में, प्रैक्टिस मॉक वाले में। और आप लोग भी बताओ आपका कब कब है, कौन सी शिफ्ट में है, किस डेट को है और ओवरऑल कितने दिन ये एग्ज़ाम चलने वाला है IBPS Clerk का। और अगर कोई उत्तराखंड से हो तो वो भी ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आपका कहाँ है, कौन सा सेंटर है। और इन केस अगर आपका मेरा वाला सेंटर और मेरी वाली शिफ्ट हो तो बताना, फिर क्या पता हम मिल जाए वहाँ। और आप लोग भी आज से ही IBPS Clerk के मॉक लगाना शुरू कर दो, क्योंकि देखो मेरा चार को है, देखो चार को और बीस को मेरा आरआरबी पीओ। अगर मैं ये वेट करूँगी कि मैं बीस के बाद दूँगी, बीस के बाद देना स्टार्ट करूँगी तो वही दस से बारह दिन बच जाएँगे, जो कि बहुत कम है। और IBPS Clerk में तो इंग्लिश सेक्शन भी इंक्लूड रहता है, तो इंग्लिश का भी अब मुझे प्री के मॉक देने पड़ेंगे। तो मतलब अलग से नहीं, उसी में जो IBPS Clerk का है वही दूँगी एक। तो आज एक आरआरबी पीओ का दूँगी और एक IBPS Clerk का दूँगी। और सारे एग्ज़ाम इतनी जल्दी जल्दी आ रहे हैं और अब ऐसे लग रहा है थोड़े थोड़े ही टाइम बाद IBPS PO का भी एडमिट कार्ड रिलीज़ कर देंगे। तो इस साल बहुत सारे एग्ज़ाम हैं और एकदम लाइन में मतलब बने हुए हैं कि एक दिया दूसरा, दूसरा दिया तीसरा। तो अच्छी बात है, इनफैक्ट बहुत अच्छी बात है। इस पता है होता क्या है, अगर तुरंत तुरंत हमारे एग्ज़ाम हो रहे हैं ना, तो ये हो एक चीज़ जो मुझे बेस्ट लगती है वो ये है कि हमारी कंसिस्टेंसी बनी रहती है। क्योंकि देखो अभी आरआरबी पीओ के लिए हमारा रीजनिंग और जो क्वांट है वो ऑलरेडी प्रिपेयर है, बस एक एक्स्ट्रा सब्जेक्ट जो कि है इंग्लिश, अब हमें उस पर अच्छे से ध्यान देना है। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है और काफ़ी मुझे अच्छी भी लगती है, इनफैक्ट सभी को लगेगी। तो चलिए फिर all the very best for your IBPS Clerk exam. और मॉक दे और मॉक के मार्क्स भी शेयर करें, जो प्रैक्टिस मॉक का देता है वो तो डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में करके बताना। और अगर कोई फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहा है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। और जल्द से जल्द मेरे आप लोग वन थाउजेंड सब्सक्राइबर करवाइए। और या दैट्स इट. चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.